दोस्तों, आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे Governor, स्टेट लेजिस्लेचर और सेंटर स्टेट रिलेशन से रिलेटेड जितने भी आपके Previous year क्वेश्चन हैं हम उनको कवर करेंगे। आइए शुरुआत करते हैं और देखते हैं पहला क्वेश्चन। इस क्वेश्चन में आपसे लेजिस्लेटिव काउंसिल के बारे में बात की गई है और पूछा गया है कि इनमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। आइए एक बार देख लेते हैं इन स्टेटमेंट को। The legislative council of state in India can be larger in size than half of the legislative assembly of that particular state. अब अगर आपने आर्टिकल 171 पढ़ा हो तो उसके अंडर मेंशन है कि जो आपकी स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल है वो वन थर्ड से ज़्यादा नहीं हो सकती साइज में, तो इस वजह से आपकी फर्स्ट स्टेटमेंट बिल्कुल गलत हो जाती है। अब बात कीजिए सेकंड स्टेटमेंट की, तो यहाँ पे पूछा गया है कि जो Governor है वो नॉमिनेट करते हैं chairman of the legislative council को। अब ये भी स्टेटमेंट आपकी गलत हो जाती है क्योंकि ये जो आपके लेजिस्लेटिव काउंसिल के चेयरमैन हैं इन्हें इलेक्ट किया जाता है लेजिस्लेटिव काउंसिल द्वारा, तो कहीं ना कहीं आपकी दोनों स्टेटमेंट गलत है और इसका आंसर बन जाता है डी ऑप्शन। अब यहाँ पे अगर बात की जाए लेजिस्लेटिव असेंबली के बारे में, मैं आपको कुछ इंफॉर्मेशन दे देता हूं। लेजिस्लेटिव असेंबली की मैक्सिमम स्ट्रेंथ होती है 500 और मिनिमम होती है 60। अब यहां पर कुछ एक्सेप्शंस हैं, जैसे स्टेट ऑफ अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, गोवा, यहां पर आपकी स्ट्रेंथ है 30। वेराज अगर बात की जाए मिजोरम की तो उसकी स्ट्रेंथ है 40 और नागालैंड की स्ट्रेंथ है आपकी 46। उसके अलावा सिक्किम एंड नागालैंड में आपके कुछ मेंबर नॉमिनेटेड भी होते हैं, वेराज बाकी सभी जगह पे मैक्सिमम मेंबर आपके क्या होते हैं, इलेक्टेड। ऑल्दो पहले प्रोविजन था कि एक सीट आप एंग्लो इंडियन कम्युनिटी के लिए, अब जैसा कि मैंने आपको बताया कि इस मैक्सिमम सीटों पे इलेक्शन कंडक्ट होते हैं आपके स्टेट लेजिस्लेचर में, बट एक प्रावधान था जिसके तहत एंग्लो इंडियन कम्युनिटी के एक मेंबर को नॉमिनेट किया जाता था Governor द्वारा। अभी रिसेंटली इसे बंद कर दिया गया है और आपको मुझे यह बताना है कि कौन से कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के तहत इसे बंद किया गया है। उसके अलावा अगर बात की जाए तो एस सी एस टी को भी रिजर्वेशन दी गई है और यहां पे इनकी पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग इन्हें रिजर्वेशन दी गई है स्टेट टू स्टेट। अगर बात की जाए लेजिस्लेटिव काउंसिल की तो आपको याद रखना है कि मिनिमम स्ट्रेंथ होनी चाहिए 40 और मैक्सिमम होती है इनकी 1/3, जो कि मैंने आपको बताया आर्टिकल 171 के अंडर मेंशन है। अब यहां पर जितनी भी आपकी सीट्स होती हैं इनको हम कुछ हिस्सों में डिवाइड कर देते हैं, जैसे 1/3 को आपकी लोकल बॉडीज इलेक्ट करती हैं, उसके बाद 1/3 को आपकी लेजिस्लेटिव असेंबली इलेक्ट करती है, उसके बाद 1/6 को आपके Governor नॉमिनेट करते हैं। इन तीनों के अलावा 1/12 को आपके इलेक्ट करते हैं जितने भी ग्रेजुएट होते हैं स्टेट के, और बाकी 1/12 को आपके इलेक्ट करते हैं जितने भी टीचर्स होते हैं स्टेट के। उसके अलावा यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि लेजिस्लेटिव काउंसिल आपकी राज्यसभा की तरह ही है, यहाँ पे भी परमानेंट हाउस है ये। उसके अलावा जो आपकी लेजिस्लेटिव असेंबली है इसके हर 5 साल बाद चुनाव होते हैं। अब बात की जाए इस क्वेश्चन की तो यहाँ पे आपको स्पीकर के बारे में पूछा गया है लेजिस्लेटिव असेंबली की, और आपको करेक्ट स्टेटमेंट को चूज करना है। पहली स्टेटमेंट है the speaker of legislative assembly shall vacate his or her office if he or she cease to be member of assembly. अब यहाँ पे ये स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है क्योंकि ऐसी तीन कंडीशन है जब आपके स्पीकर को अपने ऑफिस से पहले ही रिमूव किया जा सकता है। पहला, जब वो आपका मेंबर ना रहे लेजिस्लेटिव असेंबली का, दूसरा जब उसे एक रेजोल्यूशन के थ्रू रिमूव कर दिया जाए, और तीसरा जब आप रेजिग्नेशन दे देते हैं डिप्टी स्पीकर को। तो इन तीनों ही सिनेरियो में आपके स्पीकर को रिमूव किया जा सकता है अपने ऑफिस से उनका टेन्योर पूरा होने से पहले। अब दूसरी स्टेटमेंट में आपको कहा गया है कि जैसे ही आपकी लेजिस्लेटिव असेंबली डिसॉल्व होती है तो स्पीकर तुरंत ही ऑफिस को वेकेट कर देते हैं। अब ये स्टेटमेंट आपकी गलत हो जाती है क्योंकि आर्टिकल 179 के अंडर ये कहा गया है कि जो आपके स्पीकर हैं वो अपने ऑफिस को तब खाली करते हैं जब फर्स्ट सेशन होने वाला होता है आपकी नेक्स्ट असेंबली का। तो इस वजह से सेकंड स्टेटमेंट गलत है और पहली स्टेटमेंट आपकी ठीक, तो आपका आंसर बन जाता है ए ऑप्शन। अब यहां पर एक क्वेश्चन है मेरा आपसे, आपको पावर बतानी है स्पीकर की क्या होती है लेजिस्लेटिव असेंबली में। आइए अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अब यहां पर आपको Governor से रिलेटेड कुछ स्टेटमेंट दी गई है और आपसे करेक्ट स्टेटमेंट के बारे में पूछा गया है। पहली स्टेटमेंट है, भारत में एक ही इंसान को दो स्टेट का Governor नहीं बनाया जा सकता। अब ये बात तो बिल्कुल गलत हो जाती है क्योंकि जब सेवंथ अमेंडमेंट एक्ट आया था, जब हमने स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन की थी, उस समय हमने ये कहा था कि एक इंसान को दो स्टेट या उससे ज्यादा का Governor बनाया जा सकता है। तो पहली स्टेटमेंट गलत हो जाती है। आइए बात करते हैं दूसरी स्टेटमेंट की। जो जजेस हैं आपके हाई कोर्ट के, उनको अपॉइंट करते हैं Governor, जैसे कि सुप्रीम कोर्ट में प्रेसिडेंट। अब ये भी स्टेटमेंट आपकी गलत हो जाती है क्योंकि आपके आर्टिकल 217 के तहत, यानी इसके 217 के क्लॉज 1 के तहत प्रेसिडेंट ही अपॉइंट करते हैं हाई कोर्ट के जजेस को। तो ये स्टेटमेंट भी आपकी गलत हो जाती है। थर्ड स्टेटमेंट में आपको कहा गया है कि कोई प्रोसीजर नहीं है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में Governor को उसकी पोस्ट से हटाने का। अब ये बात बिल्कुल ठीक है क्योंकि प्रेसिडेंट की जब तक मर्जी होती है ये तब तक ही अपने ऑफिस में रह सकते हैं, मतलब during the pleasure of the president. अब फोर्थ स्टेटमेंट में आपको कहा गया है कि जो यूटीज होती हैं इनमें जिसमें लेजिस्लेचर होता है वहां पर चीफ मिनिस्टर को अपॉइंट करते हैं आपके लेफ्टिनेंट Governor. तो ये स्टेटमेंट गलत हो जाती है क्योंकि इनको अपॉइंट करते हैं प्रेसिडेंट साहब। अब ये जो प्रावधान है ये मेंशन है the government of UT act 1963 के अंडर, उसके सेक्शन 45 में इसी के बारे में बात की गई है। आइए अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अब यहां पर आपसे बात की गई है डिस्क्रिशनरी पावर ऑफ Governor के बारे में। तो आइए देखते हैं क्या स्टेटमेंट है। पहली स्टेटमेंट में आपको यह कहा गया है कि प्रेसिडेंट रूल को इंपोज करने के लिए जो रिपोर्ट भेजी जाती है वो एक तरह की डिस्क्रिशनरी पावर है, तो ये बिल्कुल ठीक है और ये मेंशन भी है आपके आर्टिकल 356 के अंडर। उसके बाद बात की जाए सेकंड स्टेटमेंट की, अपॉइंटमेंट ऑफ मिनिस्टर। अब ये चीज गलत हो जाती है क्योंकि सीएम आपका रिकमेंड करते हैं Governor को और उसके बाद ही आपके मिनिस्टर को अपॉइंट किया जाता है। यहां पर किसी तरह की डिस्क्रिप्शन नहीं है। तो आपकी सेकंड स्टेटमेंट अगर गलत हो जाती है तो देखते हैं हमारे पास क्या ऑप्शन बचते हैं। देखिए आपकी ए स्टेटमेंट चलेगी, आपकी सी स्टेटमेंट चलेगी और डी भी चलेगी, तो आपके पास सिर्फ बी ऑप्शन बचता है जो कि आपका सही आंसर है। अब बात कीजिए थर्ड स्टेटमेंट की, तो आपके Governor किसी भी बिल को रोक सकते हैं प्रेसिडेंट की कंसिडरेशन के लिए, तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है, ये इनकी डिस्क्रिशनरी पावर है।
उसके अलावा चौथी स्टेटमेंट की बात की जाए तो making rule to conduct the business of state government, तो ये आपके काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के रिकमेंडेशन के बेस पे होती है, इसीलिए आपकी फोर्थ स्टेटमेंट गलत हो जाती है। अब यहां मैं आपसे एक सवाल करना चाहता हूं, आपको मुझे बाकी बची हुई डिस्क्रिशनरी पावर के बारे में बताना है Governor की। आप कमेंट बॉक्स में अपना आंसर दे सकते हैं। आइए अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अब इस क्वेश्चन में आपसे चीफ सेक्रेटरी के बारे में कुछ बातें कही गई हैं और आपको करेक्ट स्टेटमेंट को चूज करना है। तो आइए देखते हैं। चीफ सेक्रेटरी को अपॉइंट करते हैं आपके Governor. देखिए ये एक एग्जीक्यूटिव एक्शन है और यहां पर आपकी रिकमेंडेशन होती है या चूज करते हैं आपके सीएम। तो इस वजह से वैसे तो नाम तो आपके Governor का है, बट एग्जीक्यूटिव एक्शन होने की वजह से इन्हें अपॉइंट तो वैसे सीएम ही करते हैं। तो यहां पर आपकी पहली स्टेटमेंट गलत हो जाती है। आपके पास 50-50 ऑप्शन बचते हैं, मतलब बी और डी। अब देखते हैं सेकंड स्टेटमेंट। चीफ सेक्रेटरी का एक फिक्स टेन्योर होता है। देखिए आपकी फर्स्ट एआरसी रिपोर्ट में यह कहा गया था कि चीफ सेक्रेटरी को एक फिक्स टेन्योर मिलना चाहिए, बट ऐसा होता नहीं है। तो इस वजह से आपकी सेकंड स्टेटमेंट भी गलत है और यहां पर आपका आंसर बन जाता है D option, neither one not two. अब बात कीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो यहां पर Governor के बारे में आपको कुछ स्टेटमेंट दी गई है और आपको करेक्ट स्टेटमेंट के बारे में बताना है। पहला है no criminal proceeding shall be instituted against Governor of the state in any court during his term of office. अब ये स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है और ये मेंशन है आपके आर्टिकल 361 के अंडर। अब सेकंड स्टेटमेंट में आपसे कहा गया है जो Governor को perks मिलती है अपने टेन्योर के टाइम पे, उन्हें आप कम नहीं कर सकते हैं जब तक वो ऑफिस को होल्ड करते हैं। तो आपकी सेकंड स्टेटमेंट बिल्कुल सही है क्योंकि ये मेंशन है आपके आर्टिकल 158 के अंडर और यहां पर आपका आंसर बन जाता है सी ऑप्शन, क्योंकि दोनों ही स्टेटमेंट आपकी बिल्कुल करेक्ट है। अब इस आर्टिकल में आपको लेजिस्लेटिव असेंबली के बारे में कुछ स्टेटमेंट दी गई है और आपको करेक्ट स्टेटमेंट को चूज करना है। Governor can make a customary address to member of house at the commencement of first session of a year. अब जैसे कि आपके प्रेसिडेंट भी ये करते हैं तो Governor के पास भी ये पावर है अंडर आर्टिकल 176 क्लॉज 1 के अंडर। तो इस वजह से आपकी पहली स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक हो जाती है। उसके अलावा बात करते हैं सेकंड स्टेटमेंट की। State legislature does not have rule on a particular matter, it follow the Lok Sabha on that matter. अब एक चीज बताइए, क्या आपकी स्टेट लेजिस्लेचर अपनी पावर लोकसभा से ड्राइव करती है? अब अगर करती है तो ये स्टेटमेंट ठीक हो सकता था, लेकिन जो आपकी लेजिस्लेचर है ये अपने आप में एक इंडिपेंडेंट बॉडी है, तो इस वजह से ये स्टेटमेंट गलत हो जाता है और यहां पे आपका आंसर बनता है ए ऑप्शन, क्योंकि सेकंड स्टेटमेंट आपकी बिल्कुल गलत है। आइए अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अब यहां पर आपको कुछ स्टेटमेंट दी गई है और आपको यह पूछा गया कि ये किसने रिकमेंड किया था। Which of the following suggested the Governor should be Eminent person from outside the state and should be detached figure without intense political link और should not have taken part in politics in recent past. अब यहाँ पे अगर इसकी बात की जाए एक स्टेटमेंट की, तो एआरसी में ये मेंशन नहीं है आपकी, ना ही आपकी राजमन्नार कमेटी में ये मेंशन है, ना ही आपके national commission to review the working of constitution में ये मेंशन है। ये एक रिकमेंडेशन था आपका सरकारिया कमीशन का। अब मेरा सवाल आपसे ये है कि सरकारिया कमीशन ने और क्या रिकमेंडेशन दिए थे जो हाल फिलहाल में हम इंप्लीमेंट कर रहे हैं, आप इसको कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। आइए अब बात करते हैं आज के आखिरी क्वेश्चन की। अब यहां पर आपसे पूछा गया है सेल्स टैक्स के बारे में, जो कि सेंटर स्टेट रिलेशन टॉपिक को कवर करता है। अब जब आप एक टूथपेस्ट खरीदते हैं तो वहां पर जो सेल्स टैक्स आप पे करते हैं वो किसको जाता है? Tax impose by central government, tax impose by central government but collected by the state government, tax impose by state government but collected by the central government, tax imposed and collected by state government. इसका आंसर तो है डी ऑप्शन, बट इसके साथ साथ मैं आपको कुछ और चीजें बताना चाहूंगा। देखिए आर्टिकल 268 के अंडर कुछ ऐसे टैक्सेस के बारे में बात की गई है जिन्हें लेवी करता है आपका सेंटर बट कलेक्ट करता है आपका स्टेट, और एप्रोप्रिएशन भी स्टेट ही करता है। जैसे स्टैम्प ड्यूटी जो कि आप चेक्स पे या परमिशनरी नोट्स पे या इंश्योरेंस पे पे करते हैं। उसके अलावा आर्टिकल 269 के अंडर कुछ ऐसे टैक्सेस के बारे में बात की गई है जो सेंटर ही लेवी करता है, सेंटर ही कलेक्ट करता है, बट एप्रोप्रिएशन स्टेट के पास है उसकी। यहां पे आते हैं आपके taxes on inter state trades के ऊपर, जो भी आपकी ट्रेड एंड कॉमर्स है जो इंटर स्टेट है उनके बारे में बात की गई है यहाँ पे। उसके बाद आर्टिकल 270 के अंडर कुछ ऐसे टैक्सेस के बारे में बात की गई है जो सेंटर इंपोज करता है, सेंटर ही कलेक्ट करता है और साथ ही साथ एप्रोप्रिएशन होती है सेंटर और स्टेट के बीच में। अब यहां पर आते हैं आपके इनकम टैक्स और कॉर्पोरेट टैक्स। ऑल्दो यहां पर एग्रीकल्चर इनकम से जो टैक्स लगता है वो इंक्लूड नहीं किया जाता है। उसके बाद आर्टिकल 271 के अंडर कुछ ऐसे टैक्सेस हैं जो सेंटर ही इंपोज करता है, यानी लेवी सेंटर करता है, कलेक्ट भी सेंटर करता है और एप्रोप्रिएशन भी इनकी सेंटर के पास है। जैसे जो भी आपके सरचार्जेस हैं वो सभी इसी के अंडर आते हैं। अब कुछ ऐसे भी टैक्सेस हैं जिनका कोई आर्टिकल तो नहीं है, जो स्टेट आपके लेवी करते हैं, कलेक्ट भी स्टेट करते हैं और एप्रोप्रिएट भी स्टेट ही करते हैं। जैसे कि आपकी सेल्स टैक्स, एक्साइज ड्यूटी जो शराब पे लगती है, नारकोटिक्स पे लगती है, ऑक्ट्राई टैक्स, ऑल्दो अब तो ये कम हो गया या बंद हो गया आप ये कह सकते हैं। उसके अलावा प्रोफेशनल टैक्स, और यहां पर आपके प्रोफेशनल टैक्स की मैक्सिमम लिमिट है 2500 रुपए तक। तो ये कुछ इंफॉर्मेशन है आपके टैक्स स्ट्रक्चर के बारे में। आई होप आपको आज का टॉपिक काफी अच्छा लगा हो। आज की वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।